दोस्तों, Pahadi_Rai Ki Kheti आप किस तरह से कर सकते हैं और जो है इसको कब उगाया जाता है और कैसे इसकी जो है नर्सरी तैयार की जाती है, तो यह पूरी जानकारी जो है इस वीडियो में मिलेगी। तो आप वीडियो में अंत तक बने रहें। तो Pahadi_Rai को आप कहीं पे भी उगा सकते हैं। तो ये बहुत ही आसानी से जो है तो बहुत ही कम केयर में जो है तो इसकी फ़सल आप उगा सकते हैं। तो इसके लिए जो है तो पहले जो है सितंबर अक्टूबर में जो है तो इसकी आप नर्सरी तैयार कर सकते हैं और आप चाहें तो इसको डायरेक्ट भी आप बो सकते हैं। किसी जहाँ भी आप किसी क्यारी में लगा रहे हैं तो उसको बहुत ही अच्छे से जो है तो खुदाई करनी है। उसके बाद जो है तो गोबर की जो सड़ी हुई खाद है या वर्मी कंपोस्ट या फिर लीफ कंपोस्ट या फिर किचन वेस्ट से जो खाद बनाई है उसका इसमें मिला करके मिट्टी में तो आप क्यारी जो है तैयार कर लें। और उसके बाद जो है तो पूरा जो है इसको समतल कर लेना है। तो उस जहाँ पर भी आप इसकी नर्सरी तैयार करना चाहते हैं तो सितंबर अक्टूबर में इसके जो बीज हैं उनको आप इन पर बो दीजिए। करीब ये पाँच से ये एक हफ्ते में जो है तो इसके पौधे जो है लगाने के लिए तैयार हो जाते हैं। और लगाने के लिए आप जो भी क्यारी आपने तैयार की है तो उसमें जो है करीब है एक फीट दूराई पे जो है तो दूरी पे इसके पौधे लगाएं और लाइन से लाइन की दूरी भी आप करीब आधे से एक फीट आप ज़रूर रखिएगा। इससे जो है तो इसके पौधे जो हो न आप लगाएंगे तो वो जो है उनकी ग्रोथ बहुत अच्छी होगी और पत्ते भी जो है तो बहुत ही हेल्दी होंगे और पत्ते बहुत बड़े साइज़ के होंगे। और जैसे कि राई की जो साग होता है वो स्वास्थ्य के लिए जो है तो सर्दियों में बहुत ही लाभदायक होता है और इसकी जो तासीर होती है वो गर्म होती है, इसकी सब्ज़ी जो होती है गर्म होती है। तो सर्दियों में आप अगर इसकी सब्ज़ी खाते हैं तो वो स्वास्थ्य के लिए बहुत ही लाभदायक होती है। तो इसको जो है एक से ए, पंक्ति से पंक्ति की दूरी भी एक फीट आप रखिए और लाइन पौधे से पौधे की दूरी भी एक फीट ज़रूर होनी चाहिए। और इसके बाद जो है तो इसमें जो है पाँच से छः घंटे की धूप ज़रूर आनी चाहिए। तो ऐसे स्थान पर लगाएं कि जहाँ की पाँच से छः घंटे की धूप ज़रूर मिलती हो। और उसके बाद जो है तो पानी की बात करें तो पानी बहुत ज़्यादा पानी सर्दियों में इसमें नहीं देना है इनके पौधों पर। और इसमें जो है तो नमी बनी रहे मिट्टी में, तो आप तीन चार दिन में एक बार पानी इसको दे सकते हैं। तो इससे दोस्तों राई में जो है तो बहुत ही कम देखभाल करनी पड़ती है। तो इसकी फ़सल एक ऐसी फ़सल है जो कि एक बार अगर आप बो देते हैं, इसको लगा देते हैं तो इसमें ना तो कोई कीड़े लग, लगते हैं और ना ही इसमें कोई फर्टिलाइज़र जो है डालने की ज़रूरत होती है। तो आप इसको एक बार लगा लें तो उसके बाद जो है तो ये अपने आप ही जो है चलती रहती है। और इसमें जो है पानी का भी जो है बहुत ज़्यादा इसमें पानी नहीं देना है, बस मिट्टी में थोड़ी सी नमी बनी रहे और जो है और उस जैसे कि तीन से चार दिन में आप इसमें पानी दे सकते हैं। और इसको जो है तो आप चाहे तो गमले में भी इनके पौधे जो है लगा सकते हैं और आप इनसे जो है तो ताज़ा जो है हरी सब्जी जो है आप इसमें से हार्वेस्ट कर सकते हैं। तो वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर कीजिए और इसी तरह की और वीडियोस देखने के लिए जो है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कीजिए, जिससे कि जब भी इसी तरह की वीडियो मैं डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन जो है आपको समय समय पर आप मिलता रहे। तो वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर कीजिए और अधिक से अधिक शेयर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी गार्डनिंग।